19 साल की युवती ने बरेली में बृहस्पतिवार शाम को धर्म परिवर्तन कर लिया। युवती मुस्लिम से हिंदू बन गई। इल्मा खान से सौम्या शर्मा बनकर युवती ने अपने प्रेमी सोमेश शर्मा से मंदिर में शादी कर ली। बरेली में अगस्त मुनि आश्रम में पंडित के के शंखधार ने प्रेमी युगल का हिंदू रीति रिवाज से मंत्रोच्चारण के बाद धर्म परिवर्तन किया। युवती करीब दो माह पहले अपने घर को छोड़ चुकी है। युवती ने बताया कि मैं बालिग हूं और और अब आजीवन हिंदू ही बनकर रहूंगी। पाँच साल पहले से है दोस्ती। बदायूं जिले के बिलसी थाना क्षेत्र के परोली गांव निवासी इल्मा उर्फ सौम्या ने बताया कि मैं दसवीं पास हूं। इस समय कागजों में मेरी जन्मतिथि 19 साल है। मैं बालिग हूं। इल्मा उर्फ सौम्या ने अपने ही गांव के रहने वाले सोमेश शर्मा से मंदिर में शादी की है। इससे पहले पंडित के के शंखधार ने युवती का गंगाजल से शुद्धिकरण कराया। युवती ने कहा कि यह मेरा फैसला है और बालिग होने पर मुझे धर्म परिवर्तन और अपनी मर्जी से शादी करने का पूरा अधिकार है। दोनों की दोस्ती भी पाँच साल पहले हुई। परिवार से चोरी छिपा मिला करती थी युवती। युवती ने बताया कि मैं दसवीं के बाद भी पढ़ना चाहती थी, लेकिन परिवार ने पढ़ाने से मना कर दिया। स्कूल के टाइम में युवती की दोस्ती गांव के रहने वाले सोमेश शर्मा से हुई। सोमेश दिल्ली में प्राइवेट नौकरी करता है। युवती ने बताया कि मैं अपने प्रेमी से जीवन भर के लिए प्यार करती हूँ। परिवार को कुछ समय पहले पता चल गया था, जहां वह लोग मुझे मारने की धमकी दे रहे थे। युवती अपने घर से छोड़कर प्रेमी सोमेश को लेकर पहले प्रयागराज गए। युवती ने अपने प्रेमी के साथ शादी को भी रजिस्टर करा लिया है। युवती ने बताया कि मेरे प्रेमी ने मुझे मोबाइल दिया था, जिस पर मैं चोरी छिपे बात करती थी। प्रेमी जहां रखेगा वहां रहूंगी। पंडित के के शंखधार पिछले नौ साल में छियासठ मुस्लिम लड़कियों की शादी हिंदू लड़कों से करा चुके हैं। पिछले 40 दिन में पंडित चार लड़कियों की शादी करा चुके हैं। पंडित का कहना है कि मुझे भी लोग धमकी देते हैं। पिछले माह मुझे धमकी दी गई, जिसके बाद मैं एसएसपी बरेली से जान का खतरा जताया। युवती ने बताया कि मैं अभी अपने प्रेमी के साथ गांव नहीं जाऊंगी, लेकिन अब सोमेश मेरा प्रेमी नहीं पति है, जहां वह रखेगा वहां रहूंगी। दोनों एक ही गांव के हैं, जहां करीब 400 मीटर का दोनों का घरों में फासला है।